नमस्का दोस्तो वेलकम टू माई चैनल मेरे चैनल पे आप सभी को श्वागत है दोस्तो आज भी मैं अच्छा बिजनेस आइडिया लेकर आया हूँ तो वीडियो सुरू करने से पहले आप से करता हूँ एक रिक्वेस्ट कि आपने अगर मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइ नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लिजिए नीचे सब्सक्राइब बटन है उसके ठीक राइट साइड में एक बेल आइकॉन है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि मेरा हर नया वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल जाए दोस्तो आज का जो वीडियो है बहुत एक दम लास्ट तक देखते रहिए दोस्तो आज जिस बिजनेस के बारे में हम जानकर यहासिल करेंगे उस बिजनेस में इन्वेजमेंट जादा नहीं है लेकिन मर्जिन प्रॉपिट मर्जिन जो है बहुत बढ़िया है तो यह बिजनेस क्या है चलिए जान लेते हैं दोस् क्या इन्वेजमेंट है कितना प्रॉपिट मर्जिन आएगा कहां पर बेचना है और एक घरवले में मिलता है उसका दाम कितना पड़ेगा पूरा जानकरिया अगर आप अगर पाना चाहते हैं तो वीडियो को एक दम लास्ट तक देखते रहिए दोस्तो इसे आप अगर इस से बारा हजर आप छोडा सा इंवेस्ट करके अगर बिजनेस को डेखना चाहते हैं कि इसमें मार्जिन कितना मिलेगा यह बिजनेस चलेगा के नहीं तो चोटा इंवेस्ट करके सुरुः कर सकते है उसके लिए एक छोटा मैसीन मैं आपको दिखाऊंगा और आप अगर चाह तो आटोमेटिक सेमी आटोमेटिक बहुत सारा मेशीन है सब मेशीन मैं दिखाऊंगा तो चलिए क्या-क्या मेशीन इसमें लगता है और इसके लिए मतलब इन्वेस्मेंट कितना पड़ेगा मेशीन का रेट क्या है चलिए देख लेते हैं दोस्तो यह जो देख रहे हैं आप यह है नुडूल्स मेकिंग मेशीन देखिए यह 47,500 रुपीज से सुरू है और आटोमेटिक भी आता है यह सेमी आटोमेटिक है 55,000 देखिए यह डिफारेंस दामों में आता है तो आप शुरू-शुरू में ज्यादा इन्वेस्मेंट ना करने से ही बेटर है तो पहले आपको क्या करना है छोटा सा मेसीन लेकर मार्केट को देखना है थोड़ा बिसनेस को बढ़ाईएगा तो बढ़ जाने के बाद अच्छा बड़ा मेसीन ले लेंगे तो और भी बहतर रहेगा तो ऐसा एक मेसीन आप ले सकते हैं यह मेसीन कैसे काम करता है चलिए मैं आपको दिखाता हूँ देखिए दोस्तों यह जो मेशीन आप देख रहे हैं यह सेमी आटोमेटिक मेशीन है मैं जिस मेशीन को दिखाया था इसका रेट ज्यादा नहीं है 50 to 55,000 में आपको मिल जाएगा यह देखिए उपर में यह जो इसका जो इंग्रेडियन्ट है दिया हुआ है थोड़ा पानी कम लगता है इसमें पानी ज्यादा देंगे तो प्रॉब्लेम हो जाएगा तो देखिए कितना अच्छा यह मेशीन काम कर रहा है यह semi automatic machine है इसको लेकर आप business कर सकते हैं और चाहे तो और एक machine मैं आपको दिखा रहा हूँ जिसको लेकर आप शुरू आती दोड़ में मतलब बहुत छोटा इन्वेस करके आप बिजनेस को सुरू करके देख सकते हैं तो यह भी लेख सकते हैं इसका लिंक मैं डिस्किप्शन में दे दूँगा और एक मेसीन है चलिए आपको दिखाता हूँ तो देखा दोस्तो मेसीन कैसे काम करता है और कितना जल्दी-जल्दी बहुत नुडूस बनके रेडि हो जाता है और आप अगर छोटा मेसीन लेकर सुरू-शुरू में शुरू आती दोड़ में आप बिजनेस को आगे बढ़ाना चाहता है तो एक मेसीन मैं आपको दिखा रहा हूँ चलिए देख लेते हैं दोस्तों जिस मेसीन के बारे में मैं बात कर रहा था वो ये मेसीन है देखिए छोटा सा है प्यारा सा है बहुत अच्छा काम करता है बहुत बहुत अच्छा चीज है ये आप चाहे तो इसे पर्चेस करके सुरू सुरू में बिजनेस को स्टार कर सकते हैं देखिए कितना अच्छा नूडल्स बनके रेडी हो गया है इसमें सिर्फ नूडल्स नहीं पास्ता भी बनता है ये जो देखिए एक-एक डाइस है डाइस से पास्ता बन जाता है चलिए दिखाते हैं ये देखिए इजी पास्ता बन गया है इसका लिंक मैं डिस्किप्शन में दे दूँगा चाहे तो आप पर्चेस कर सकते हैं तो देखा दोस्तों इस छोटा सा मेशीन को लेकर आप बहुत अच्छा बिजनेस शुरू कर सकते हैं और घर में आप अगर नुडल्स बना के खाना चाता है तो भी आप कर सकेंगे और भी एक मेशीन है उसका रेट भी बहुत कम है और घर में आप नुडल्स उससे भी बना पाएंगे तो वो मेशीन क्या है चलिए देख लेते हैं देखिए दोस्तों ये भी एक छोटा सा मेसिन है इसका दाम भी बहुत कम है ये बहुत अच्छा नूडल्स बना देता है देखिए थोड़ा बड़ा काट रहा है लेकिन आप छोटा करके भी काट सकते हैं इससे भी बहुत अच्छा नूडल्स आप घर में बना पाएंगे ये 2000 में आपको मिल जाएगा देखिए कितना अच्छा बना है इसका लिंक भी मैं description में दे दूँगा तो देखा दोस्तो ये मेशिन कितना अच्छा काम करता है और दाम बहुत कम है 1691 ये मेशिन का लिंक मैं description में दे दूँगा आप चाहे तो इसे purchase कर सकते है दोस्तो मैं business related वीडियो बनाता हूँ तो मेरा Amazon में मेरा एक store है उसमें आप अगर visit कीजिएगा तो अच्छा अच्छा machine आपको मिल जाएगा ये जो machine देख रहा है ये machine भी मेरा store में available है चाहे तो आप यहां से जाके purchase कर सकते है दोस्तो noodles बन जाने के बाद आपको एक अच्छा pack बनाना है pack अगर अच्छा नहीं होगा तो आज कल market में ये आपका product जितना भी अच्छा होगा ये चलेगा नहीं तो आपको अच्छा एक pack बनाना है और बाद में आप packing machine कर लीजिए दोस्तों ये manual packing machine है इसका link में description में दे दूँगा और दोस्तों packing हो जाने के बाद इसे बेचना भी तो है तो कहां पर बेचेंगे आप दोस्तों इसे अब आप अगर बेचना चाहते हैं तो सबसे पहले आपको क्या करना पड़ेगा अब बड़ा बड़ा जो restaurant, hotel बगरा है उनसे जाके बात कर सकते हैं उसका बहुत लगता है तो आप अगर ठीक ठाक दाम से अच्छा माल देंगे तो वो लोग जरूर ले सकते हैं अभी market में street food का बहुत सारा दुकान है वहां पिर जाके आप अगर बात करेंगे तो वो भी आप से ये noodles जो है खरी सकते है आजकल ये noodles का market बहुत अच्छा है हर कोई घर में खाना पसंद करता है तो किराओ के दुकान stationary swap में ये अच्छा भीगने वाला एक product है आप अगर आच्छा packet बना के अच्छा permission उनको देंगे तो वो भी आप से ये ले लेगा दोस्तो इसे आप online भी sale कर सकते हैं online आप इसे कैसे sale करेंगे इसको लेकर मेरा वीडियो है आगे का चाहे तो आप देख सकते हैं दोस्तो इसके लिए license भी ज्यादा नहीं लगेगा बस trade license, professional tax और physical license करके business को start कर दीजे investment ज्यादा नहीं लगेगा थोड़ा सा investment है और चलिए अभी देखते हैं ये जो noodles है ये हम अगर बेचेंगे तो इसमें margin कितना मिलेगा दोस्तो इसे बनाने के लिए पहला जो ingredient चाहिए आपको मैदा, main ingredient है मैदा मैदा आपको market में 22 रूपीज पर किलो में मिल जाएगा और ये noodles बनके जब ready हो जाएगा तो कितना दामों भी बेचा जा रहा है देखिए ये 420 ग्रांग का 62 और आप अगर कम दाम में भी इसे बेचेंगे तो कितना कम दामों में आप बेच दाकते हैं 70-80 रूपीज पर किलो में आप अगर बेचेंगे तो आपका बहुत अच्छा मुनापा होने बाला है देखिए यहां 850 ग्राम का दाम है 75 आप अगर जोडियेगा ही सब तो यहां पर 85-90 पर किलो में बेचा जा रहा है मैदा आपका आएगा 22 पर किलो तो मार्जिन आप सोची सकते हैं कितना भी कम होगा तो आप डबल मार्जिन आपको मिलेगा ही मिलेगा तो दोस्तों आज के लिए मुझे अग्गा दीजिये वीडियो अगर अच्छे लगा तो जरू लाइक कीजिएगा जैसे मुझे शपूर कर रहे वैसे करते रहिए थैंक्स पॉर वाचिंग एबे नाइस डे जैहिंद बवाय